नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने आठ तरह के सूखे सूखे जड़ी बूटियां लेकर आया हूं और इन्हीं आठ जड़ी बूटियों के फायदे के बारे में आज मैं आपको बताऊंगा कि यह आठ जड़ी बूटियां हमारे शरीर में होने वाले 800 बीमारियों को जड़ से नष्ट करने का काम करता है। तो दोस्तों, आज मैं आपको इन्हीं आठ जड़ी बूटियों के एक एक फ़ायदों के बारे में बताऊंगा, लेकिन फ़ायदा बताने से पहले मैं इन जड़ी बूटियों की पहचान आपको करा देना चाहता हूं, क्योंकि यदि आप दुकान में, आयुर्वेदिक दुकान में जाकर जड़ी बूटियों को खरीदेंगे तो उन्हें कैसे पहचानेंगे? क्योंकि दोस्तों, आज तक मैंने आपको पेड़ पौधों का पहचान दिखाया है और पेड़ पौधों के फ़ायदों के बारे में बताया है, लेकिन आज मैं आप लोगों के सामने सूखी सूखी जड़ी बूटियां लेकर आया हूं, क्योंकि आप लोग पेड़ पौधे तो बहुत देख लिए, अब सूखे सूखे जड़ी बूटियों का भी पहचान कर लो। क्योंकि दोस्तों, आप सब जंगलों तक या खेत खलिहानों तक जाकर हरे हरे ताज़े ताज़े जड़ी बूटियों को नहीं ला पाते हैं और अपने बीमारियों पर उपयोग नहीं कर पाते हैं। लेकिन दोस्तों, आप ये भी जान लीजिए कि जितने भी जड़ी बूटियां हरे हरे होते हैं, पेड़ पौधे होते हैं, वो सभी जड़ी बूटियां आयुर्वेदिक दुकान में पंसारी के पास मिलते हैं। लेकिन पहचान होना चाहिए, आप खरीदेंगे कैसे, जब पहचान पाएंगे तभी ना। और फिर पहचान रहना भी बहुत ज़रूरी है, पहचानेंगे तो सही सामान आप खरीद पाएंगे, यानी सही जड़ी बूटी खरीद लेंगे। तो हाँ दोस्तों, आज मैं आपको इन्हीं आठ जड़ी बूटियों के फ़ायदे के बारे में बताऊंगा, लेकिन जैसा कि मैंने आपको पहले बताया कि आठ जड़ी बूटियों का फ़ायदा बताने से पहले मैं उन जड़ी बूटियों को दिखा देना चाहता हूं और नज़दीकी से पहचान करा देना चाहता हूं। तो देखिए दोस्तों, ये जो लाल लाल केसरिया रंग के देख रहे हैं, खूबसूरत फूल हैं, सूखे हुए हैं, इसे कहते हैं गुरनाल का फूल, यानी गुलनार का फूल। ध्यान से सुन लीजिए, यह गुलनार का फूल है, बहुत ही फायदेमंद है हमारे शरीर के लिए। इसके कौन-कौन से फायदे हैं मैं आपको बताऊंगा। आओ चलो अब हम दूसरे जड़ी बूटी की तरफ चलते हैं। तो देखिए दोस्तों, इसे भी आप ध्यान से देख लीजिए, यह है खट्टा जामुन का बीज, यानी खट्टा जामुन के फल के अंदर से निकलने वाला बीज है, जो कि सूखा हुआ है। देख लीजिए, पहचान लीजिए। अगर आप पंसारी के पास खरीदेंगे तो आपको कुछ इस तरह से मिलेगा, या फिर अक्खे अक्खे यानी पूरा पूरा मिलेंगे। अब चलो दोस्तों, ये काले काले दिखने वाले बीज को भी हम पहचानते हैं कि इस बीज का पहचान क्या है और इसका नाम क्या है। तो हाँ दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग इसे जानते होंगे, देखे होंगे, पहचानते भी होंगे, इसे कलौंजी का बीज कहते हैं। तो दोस्तों, यह कलौंजी का बीज है, एक बहुत ही अच्छा आयुर्वेदिक औषधि है, लेकिन जो लोग नहीं जानते हैं इसका उपयोग नहीं करते हैं। आओ चलो अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों, यह है नीम का बीज, यानी जो नीम का पेड़ होता है उसके अंदर फल होते हैं, उन फलों को तोड़ने के बाद, सुखाने के बाद उसके अंदर ये बीज निकलता है, इसे कहते हैं नीम का बीज। अब चलो हम आगे बढ़ते हैं। तो देखिए दोस्तों, यह है वो जड़ी बूटी जिसे इंद्रजौ कहते हैं या फिर बहुत से लोग कुटज भी कहते हैं। हाँ दोस्तों, मैं आपको जानकारी के लिए बता देना चाहता हूँ कि कुटज के फली से निकलता है या इंद्रजौ, यानी ये कुटज का बीज है, इसे इंद्रजौ कहते हैं। मैं इसके फ़ायदे के बारे में भी आपको बताऊंगा विस्तार तरीके से। पहले आप बीज को देख लीजिए। देखिए दोस्तों, लंबे लंबे बीज दिखाई दे रहे हैं, ध्यान से देख लीजिए। अब दोस्तों मैं आपको एक ऐसा चीज़ दिखाता हूँ जो हर एक घर में होता है, बड़ा ही प्रसिद्ध है, इसे मेथी कहते हैं। इसे तो भला कौन होगा जो नहीं जानता पहचानता होगा। और ये देखिए दोस्तों, यह है गुड़मार पत्ती, इसे यह सूखा हुआ है गुड़मार पत्ती। इसका मैं पौधा भी बहुत बार आप लोगों को दिखाया हूँ, लेकिन आप सूखा भी देख लीजिए, यह एक सूखा पत्ती है जिसे गुड़मार पत्ती कहते हैं। तो इस तरह से दोस्तों ये जितने भी सूखे सूखे जड़ी बूटियां आप देख रहे हैं, मैं उम्मीद करता हूं आप पहचान चुके होंगे। तो आओ चलो अब इसके फ़ायदों के बारे में बताऊंगा मैं आपको विस्तार तरीके से। आप ध्यानपूर्वक सुनिए, वीडियो को स्क्रैप नहीं कीजिएगा, वीडियो छोड़कर हटिएगा नहीं, तो यह जानकारी आपके लिए बड़ा ही फ़ायदेमंद साबित होगा। तो दोस्तों आज के ज़माने में बहुत सारे लोग शुगर के पेशेंट हो चुके हैं और तरह तरह के जड़ी बूटी या तरह तरह के अंग्रेजी दवा खाकर अपना लीवर डैमेज कर लेते हैं, किडनी खराब कर लेते हैं, आंखों की रोशनी गंवा बैठते हैं अंग्रेजी दवाओं का सेवन कर करके, हार्ट कमज़ोर कर लेते हैं दवाओं का अधिक सेवन करके। तो इस तरह से दोस्तों शुगर का पेशेंट अपने आप को बहुत अधिक कमज़ोर कर लेता है, क्योंकि वह लगातार रेगुलर दवाई खाता ही रहता है। तो दोस्तों शुगर की दवाई हमेशा खाने से पाचन क्रिया कमज़ोर हो जाता है और जब पाचन क्रिया कमज़ोर होता है तो कब्ज रोग होने लगता है। कब्ज होने के बाद में मल मूत्र साफ नहीं होता है, जिसके अंदर शरीर के अंदर खून के अंदर विषैला पदार्थ उत्पन्न होने लगता है और उस विषैले पदार्थ उत्पन्न होने के कारण शरीर का खून और ही जहरीला हो जाता है, जिसके वजह से लीवर, किडनी, फेफड़ा, दिल यानी शरीर का हर एक पार्ट कमज़ोर होना लगता है।
शरीर का हर एक पार्ट कमज़ोर होने लगता है। शरीर के पार्ट कमज़ोर होते होते दोस्तों शरीर का स्टेमिना पावर घट जाता है। यानी शुगर का रोगी धीरे धीरे अगर पुरुष है तो नापुंसकता की तरफ़ बढ़ने लगता है, यानी नामर्दी की तरफ़ बढ़ने लगता है और कुछ लोग नामर्दी का शिकार हो जाते हैं, नापुंसकता का शिकार हो जाते हैं शुगर के पेशेंट। और जो स्त्री रहते हैं उनको भी यही हाल होता है, उनकी यौन इच्छा धीरे धीरे समाप्त हो जाती है। तो दोस्तों ऐसे रोगियों के लिए यह जितना भी जड़ी बूटी मैं दिखा रहा हूँ अमृत के समान है। बस आप इसे अपने घर पे लाइए, सूखे सूखे लाइए, खरीद कर लाइए, पंसारी की दुकान से लाइए और इसे कूट कर पीस कर पाउडर बनाकर आप डिब्बे में रख लीजिए। और हाँ दोस्तों, सुबह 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 खाली पेट आधा चम्मच सेवन कीजिए और और आधा घंटा तक कुछ मत खाइए। और रात में खाना खाने के बाद 30 मिनट के बाद सेवन कीजिए। खाना खाने के बाद 30 मिनट के बाद सेवन कीजिए, ध्यानपूर्वक सुन लीजिए। तो दोस्तों, यह तुम्हारे शरीर का पावर बढ़ा देगा, शरीर के सारे कमजोरी को मिटा देगा, स्टेमिना पावर बढ़ेगा तो आपका यौन इच्छा बढ़ेगा, नामर्दी रोग दूर होने लगेगा धीरे धीरे इसके सेवन से। दोस्तों, बहुत से ऐसे लोग हैं जो शुगर के पेशेंट होने के बाद आंखों की रोशनी धीरे धीरे खो देते हैं। उनके आंखों को रोशनी को दोबारा लौटाने का काम करेगा या इंद्रजौ, कलौंजी, नीम का बीज, मेथी और गुड़मार और जामुन की गुठली और यह है तबासीर बंसलोचन। मैंने इसके बारे में आपको नहीं बताया, देख लीजिए। इसे कहते हैं तबासीर बंसलोचन। बंसलोचन में करीबन दो तीन क्वालिटी होते हैं। या बांस के पेड़ के अंदर से निकलने वाला बंसलोचन है दोस्तों। इसमें एक भुजा हुआ बंसलोचन राख भी होता है जो कि सर्दी खांसी जुकाम में अधिकतर इस्तेमाल किया जाता है। और यह जो कच्चा बंसलोचन है इसे किडनी लीवर के सूजन में उपयोग किया जाता है, धातु रोग में उपयोग किया जाता है और हड्डी को मजबूत करने के लिए किया जाता है। यह बंसलोचन जो दिख रहा है मिश्री के डली के जैसा, जैसे कोई बच्चा है कमज़ोर है तो ऐसे रोगियों के लिए हड्डी मजबूत करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों, यह जितने भी जड़ी बूटियां हैं सब बहुत सारे बीमारियों में उपयोग होने वाले जड़ी बूटियां हैं। मैं इन सब जड़ी बूटियों का अलग अलग वीडियो बनाऊंगा, लेकिन जो खास करके मैं ये वीडियो बना रहा हूँ, ये आठों जड़ी बूटियों को मिलाकर बना रहा हूँ या शुगर पेशेंट के लिए खास करके बना रहा हूँ। तो दोस्तों, शुगर के रोगियों के लिए यह एक तरह से रामबाण है। देखिए दोस्तों, यह जो देख रहे हैं इंद्रजौ, बहुत सारे लोग इस बीज को रात को भिगा कर एक चम्मच सुबह इसका पानी पीते होंगे शुगर वाले, और उन्हें फ़ायदा भी होता होगा। बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कि जामुन के गुठली के पाउडर का इस्तेमाल करते होंगे, और बहुत से लोग ऐसे होंगे जो कि कलौंजी का भी उपयोग करते होंगे शुगर में, और बहुत से लोग होंगे जो नीम के बीज का भी पाउडर इस्तेमाल करते होंगे, और बहुत से लोग मेथी का भी इस्तेमाल करते होंगे शुगर को कंट्रोल करने के लिए। लेकिन दोस्तों, जो जड़ी बूटी मैं लेकर आया हूँ, इस जड़ी बूटी को अगर आठों को मिलाकर एक खुराक बनाया जाए और कुछ दिनों तक खाया जाए तो यह शुगर डायबिटीज़ को जड़ से नष्ट करने का काम करता है। तो हाँ दोस्तों तो हाँ दोस्तों, अभी तक आप लोगों ने ये सब जड़ी बूटियों को अलग अलग खाए होंगे, सेवन किए होंगे, लेकिन आज मैं आपको एक नुस्खा बनाकर दे रहा हूँ। इस सभी जड़ी बूटियों को एक साथ मिलाकर पीसकर पाउडर बनाकर सेवन कीजिए और इसके फ़ायदे को देखिए कि यह कितना फ़ायदेमंद है। क्योंकि दोस्तों कहते हैं ना, पांच उंगली एक साथ हो जाए तो इस तरह से मुट्ठी बन जाता है और जब मुट्ठी बन जाता है तो इसे कोई तोड़ नहीं सकता है और अगर अकेला एक उंगली है तो उसे कोई भी तोड़ देगा। ठीक उसी तरीके से दोस्तों, यह अलग अलग जितने भी जड़ी बूटियां हम खाते हैं तो यह बीमारी को यानी शुगर को सिर्फ कंट्रोल करते हैं। अगर ये सभी जड़ी बूटियों को मिलाकर खाया जाए तो यह शुगर को जड़ से नष्ट करने की भी ताकत रखते हैं। तो देख लीजिए, पहचान लीजिए दोस्तों। तो चलो दोस्तों, इस महत्वपूर्ण जानकारी को मैं अब यहीं समाप्त करता हूं। अगर मेरी जानकारी लाभदायक हो, फायदेमंद हो तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार दोस्तों, Pahadi ayurvedic.